ये तो आप जानते ही होंगे, दुनिया का कोई भी देश हो, न्यूक्लियर शक्ति और न्यूक्लियर से जुड़ा कोई भी रहस्य या कोई भी मुद्दा हो, आसानी से ना बताते हैं ना साझा करते हैं, क्योंकि न्यूक्लियर शक्ति एक ऐसी चीज़ है जो बहुत कुछ बना और बिगाड़ सकती है। तभी देश कोई भी हो, वो आगे बढ़ने से पहले सौ बार सोचता है। पर रूस भारत की बात अलग है। इस मामले में रूस ने सही मायनों में दोस्ती का हक अदा किया है। आप नहीं जानते हैं तो हम आपको बता दें कि रूस भले ही यूक्रेन के खिलाफ युद्ध लड़ रहा है, लेकिन उसकी परमाणु ऊर्जा कंपनी रोस्टम तमिलनाडु के कुडनकुलम में बनाए जा रहे हज़ार मेगावाट के संयंत्र के लिए ज़रूरी कंपोनेंट का निर्माण करना जारी रखे हुए है। और यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि क्या अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे पश्चिमी देश भारत को परमाणु Technology उपलब्ध कराने के लिए तैयार हैं? अगर नहीं तो वो रूस के साथ अपने संबंधों को कम करने की उम्मीद क्यों करते हैं? तभी वेस्ट हो या अमेरिका, भारत देश हित के लिए जो भी फैसले सही हैं वही लेने में लगा है और इसके लिए भारत इंतज़ार भी नहीं करता है। तभी हाल ही में Nuclear Power Corporation of India Limited यानी कि एनपीसीआईएल और जेएससी टेनेक्स के प्रतिनिधि प्रारंभिक न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल प्रोडक्ट के एक निर्यातक हाल ही में रूस के कलिनिन न्यूक्लियर पावर प्लांट का दौरा करने के बाद स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल यानी कि एसएनएफ की प्रोग्रेस मैनेजमेंट के बारे में जानने के लिए रूस गए थे। सरल शब्दों में कहें तो जो न्यूक्लियर वेस्ट होता है उसे स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल कहा जाता है। इसलिए न्यूक्लियर रिएक्टर से न्यूक्लियर वेस्ट को निकालना और प्रबंधन करना और उसको सही तरीके से निपटाने के लिए भारतीय वैज्ञानिक रूस गए थे और रूस ने इससे जुड़ी सारी जानकारी भारत के साथ साझा भी कर दी है। और अब भारत यही जानकारी भारत के तमिलनाडु संयंत्र में इस्तेमाल करने वाला है, जो भारत को आगे के लिए रास्ता देगा। यानी कि यहाँ भारत अब रूसी Technology का इस्तेमाल करके भारतीय न्यूक्लियर वेस्ट का निपटान करेगा, ताकि भारत न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल करने के बाद एसएनएफ को ठिकाने लगा सके और किसी जान माल की हानि भी ना हो। और बता दें कि एसएनएफ की प्रोसेसिंग में जो भी काम की चीज़ें बचती हैं उनको भी भारत आसानी से निकाल सकेगा, ताकि उसका आगे इस्तेमाल किया जा सके। यानी कि रूस ने स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल यानी कि एसएनएफ को लेकर जो भी जानकारी साझा की है वो भारत को एक नई ताकत तो देगा ही देगा, साथ ही साथ वेस्ट और अमेरिका को एक तगड़ा जवाब भी होगा कि भारत को अगर कोई रोकने की कोशिश करता है तो भारत दोगुनी रफ्तार से अपनी मंजिल तक पहुंच के दिखाता है। और यहाँ हुआ भी यही, जिससे सबके मुंह बंद हो गए हैं।